खबर्चितर कूट से हैं जहां एक महिला ने दबंग युवग पर घर में घुश कर तमंचे की नोग पर बलतकार करने का गनवीर आरोप लगाया है नयायना मिलने पर पैट महिला थाने के चक्कर काटने के लिए मजबूर है मामला राजापुर्थाना छेप के एक गाउं का है जहां रहने वाली एक महिला ने आरोप लगाते हुए बताया कि उसका पती कमाने खाने के लिए बाहर गया हुआ था वे अपने दो बच्चों के साथ घर पल अकेली रहती थी तभी पास का पडोसी सुसीर सिंग उस पर गंदी निगाहे डाले हुआ था कई बार उसको असलील कमेंट भी किया जिसका उसने विरोध किया था तभी 5 सितंबर को रात में उसके घर की दीवार फांद कर घर के अंदर घुसाया तमंचे की नोप पर उसके साथ बलत कार किया जब महिला ने शोर मचाये तो पडोसी और उसके परिवार जन के लोग इकठा हो गए आरोपी दवंग युवक को पकड़ कर उसकी पिटाई कर पुलिस के हवाले कर दिया लेकिन पुलिस ने उसके खिलाब कोई कारवाही नहीं की पुलिस मामूली धारा 150 में चलान कर उसे छोड़ दिया जिसके बार पीडित महिला लगा तार ठाने के चकर काट रही है लेकिन ठाने की पुलिस उसकी सुनने के लिए तयार नहीं है माले ने पुलिस अधिचक कारयाले पहुचकर नयाय की गुहार लगाई है जिस पर पुलिस अधिचक अतुल सर्मा ने मामले की जाच कर मुकदमा पंजी करते हुए जाच करने के आदेश दिये है